सभी स्टूडेंट को बहुत बहुत बधाई जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास के एग्जाम में फ्लाइंग कलर्स यानी सुनहरे रंगों से अपनी जिंदगी के फलसफे को लिखा है। अब वक्त है कुछ बड़ा करने का, आफ्टर ट्वेल्थ IAS की प्रिपरेशन करने का। ojaank IAS ACADEMY लेकर आया है conceptor batch after twelfth preparation, यानी ग्रेजुएशन के साथ साथ आप कर सकते हैं IAS की तैयारी और देश के लिए आप एक अनमोल धरोहर बन सकते हैं। तो अब देर किस बात की, दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, अपने काउंसलर से बात कर सकते हैं और ये प्रोग्राम आपके लिए कितना बेनिफिशियल है इसके बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों आज ही जुड़िए ojaank IAS ACADEMY के कॉन्सेप्टर बैच के साथ।
चलिए अब आगे एडिटोरियल पढ़ते हैं, क्या है editorial. Pendingbills the issue of gubernatorial inaction, ठीक है। अब ये ग्यूबरनेशनल इन्होंने क्यों बोला है? क्योंकि governor, governor plus inter, inter, national, governor plus national, उसको मिला के ग्यूबरनेशनल बोला है, ठीक है। अब ये आर्ट, ये कौन है? पीडीपी आचार्य, ठीक है। ये जो है लोकसभा के सेक्रेटरी जनरल रह चुके हैं। सेक्रेटरी जनरल क्या होता है? आप लोगों ने अगर लोकसभा और राज्यसभा की लाइव प्रोसीडिंग देखी हो, मतलब जो कार्यवाही देखी हो, तो उसमें देखा होगा जो स्पीकर होते हैं वो बीच में बैठते हैं, स्पीकर के जस्ट नीचे, नीचे देखा होगा एक अधिकारी बैठता है, उसी को बोलते हैं सेक्रेटरी जनरल, ठीक है, सेक्रेटरी जनरल होता है। तो ऐसे ही लोकसभा में भी सेक्रेटरी जनरल होते हैं, वैसे ही राज्यसभा में भी सेक्रेटरी जनरल होते हैं। ये क्या होते हैं? एक IAS ऑफिसर होते हैं और क्या नाम लोकसभा के भी ऑफिसर हो सकते हैं जो क्लास ए ऑफिसर होते हैं और सबसे टॉप मोस्ट अधिकारी होते हैं लोकसभा सचिवालय के, ठीक है। तो ये पूरे पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं क्या नाम लोकसभा के, तो इसलिए जो बहुत सारे इनकी आर्टिकल्स आते रहते हैं the Hindu में कई सारे विषयों पे, आ, तो इनकी ये काफी मतलब कि संवैधानिक परंपरा से बहुत जाने माने जा, आदमी आने जाते हैं, इसीलिए इनकी बात सुनना इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इन्होंने अभी एक आर्टिकल लिखा कि जो pendingbills हैं उनके विषय में एक आर्टिकल लिखा। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि अगर थोड़ी बहुत अगर आप लोगों ने न्यूज सुना होगा तो कि अभी कुछ तीन चार दिन पहले कि जो तमिलनाडु की असेंबली थी, तमिलनाडु जो साउथ इंडिया का अपना पार्ट है, जहां पे एम के स्टालिन वहां के मुख्यमंत्री हैं, जो तमिलनाडु की जो विधानसभा है उन्होंने वहां के जो Governor है आर एन रवि, उनके ऊपर एक रेजोल्यूशन पास किया है कि जो ये Governor है वहां के, वो हमारे जो तमिलनाडु की जो विधानसभा है वो जो बिल पास करती है, जो बिल पास करती है उन बिल को ऊपर बैठे हुए हैं, उन बिल के ऊपर साइन नहीं कर रहे हैं। तो क्या नाम प्रेसिडेंट को राष्ट्रपति से ये गुहार लगाई अंडर आर्टिकल 355 कि जो भी ये बिल के ऊपर बैठे हैं उनको एक fix time light send, time life, टाइम, टाइम मैनेजमेंट किया जाए जिससे कि ये बिल जो है पास हो सके, ठीक है। तो अब इस बिल को समझने से पहले इसमें आर्टिकल में है क्या, एक दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको समझ लेते हैं कि क्या होता है कि गवर्नर कौन होते हैं, वो हमारे, हमारे उसमें विधान, हमारे जो विधायिका है, विधानसभा है राज्यों में, उसमें बिल कैसे पास होते हैं, ठीक है, बिल कैसे, अ, कानून में कैसे तर-, अ, तब्दील होते हैं, तो थोड़ा सा वो जान लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा वो जान लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसमें आपको पता है कि ज-, हमारे यहाँ जो केंद्र है, केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार, उसमें दो, अ, दो चीजें होती हैं, ठीक है। एक तो जो संसद होती है, संसद, संसद को के-, तीन अंग होते हैं, सभी लोग बताइए क्या क्या होते हैं। संसद के तीन भाग होते हैं। पहला, सबसे ऊपर प्रेसिडेंट होते हैं, प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति, फिर राज्यसभा, फिर लोकसभा, ठीक है, ऐसे होते हैं। इसको बोलते हैं संसद के तीन अंग होते हैं। संसद के तीन अंग होते हैं ना, आप लोगों ने पढ़ा होगा। सबसे ऊपर राष्ट्रपति, फिर राज्यसभा, फिर लोकसभा। लोकसभा क्यों, क्यों बोलते हैं उसको, निचली अदा, वो क्या नाम, अ, बोलते हैं, अ, लोक अदालत बोलते हैं, लोक अदालत नहीं, निचली, अ, सभा बोलते हैं, ठीक है। तो अब आप जानते हैं कि लोकसभा में जो होता है, लोकसभा में यहां पे सरकार का गठन होता है, ठीक है। यहां पे क्या होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, प्लस उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि उनके कैबिनेट के मंत्री होते हैं, प्लस यहां पे रूलिंग पार्टी होती है। रूलिंग पार्टी मतलब जिस पार्टी के लोग सरकार में है, प्लस यहां पे विपक्ष यानी कि अपोजिशन होता है, ठीक है, विपक्ष होता है। फिर यहां पे कोई बिल लाया जाता है लोकसभा में, कोई बिल लोकसभा में बिल लाया जाता है, लोकसभा से कहां जाता है, राज्यसभा में जाता है, ठीक है। राज्यसभा में क्या होते हैं, राज्यसभा में क्या होते हैं, राज्यसभा में चेयरमैन होते हैं। चेयरमैन कौन होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उपराष्ट्रपति होते हैं, ठीक है। वहां पे भी सत्ता दल और विपक्ष दल होते हैं। फिर लोकसभा से राज्यसभा में बिल कोई जाता है, मान लीजिए लोकसभा में कोई बिल आया कि मान लीजिए वुमेन्स रिजर्वेशन बिल आया, महिला का रिजर्वेशन बिल आया, वो यहां से लोकसभा से पास हो गया, फिर राज्यसभा में जाता है, फिर राज्यसभा में जाता है, राज्यसभा में भी पास हो गया। फिर उसके बाद राज्यसभा के और लोकसभा के मिला के जो दोनों के सेक्रेटरी जनरल होते हैं वो कहां बिल भेजते हैं, प्रेसिडेंट के पास, ठीक है, यानी कि राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति के पास, ठीक है। तो राष्ट्रपति के पास भेजते हैं। राष्ट्रपति क्या करता है, उसको, उसके पास तीन ऑप्शन होता है। राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति के पास तीन ऑप्शन होता है, या तो बिल जो भेजा गया है लोकसभा और राज्यसभा द्वारा उसको साइन कर दे, या फिर उस पे, उसको उस पे बैठा रहे, या फिर उसको वापस भेज दे फिर से कि सरकार के पास कि इसको फिर से पारित कराइए, ठीक है। तो ज्यादातर क्या होता है, जो सरकार राष्ट्रपति होते हैं वो कोई भी बिल पास होता है लोकसभा और राज्यसभा द्वारा तो उसको साइन कर देते हैं। जब साइन कर देंगे राष्ट्रपति तो जो बिल होता है वो क्या बन जाता है, वो कानून बन जाता है। बिल क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है, एक्ट यानी कि कानून बन जाता है, ठीक है, कानून। ये, ये प्रक्रिया होती है जनरली कहां पे होती है, केंद्र, अ, सेंटर के लिए, केंद्र सरकार के लिए होती है, ठीक है। जो केंद्र सरकार अभी, अभी प्रेजेंट टाइम में जो मोदी की गवर्नमेंट चल रही है उसमें केंद्र सरकार में यही होता है, ठीक है।
अब क्या होता है, यही, यही प्रक्रिया जो होती है वही चीज राज्यों में होती है, राज्यों में यही सेम प्रक्रिया होती है। तो इसमें राज्यों में क्या होती है प्रक्रिया, राज्यों में क्या प्रक्रिया होती है, जनरली राज्यों में क्या होता है, एक ही चीज हो, एक ही विधानसभा होती है, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा जनरली, जनरली क्या होता है, रा-, राज्यों में एक विधानसभा होती है, विधानसभा, विधानसभा, और उसके ऊपर होते हैं Governor, ठीक है, Governor यहां पे होते हैं, ठीक है, Governor होते हैं। और किसी पांच छह राज्य ऐसे हैं जहां पे क्या नाम एक होती है विधान परिषद होती है, जहां पे एमएलसी चुने जाते हैं, ठीक है। पांच छह राज्य वो कौन कौन से हैं, जिन लोगों को पता है एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा वो कौन कौन से राज्य हैं जहां पे विधान परिषद होती है, ठीक है। कौन कौन से राज्य हैं जहां पे विधान परिषद होती है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल जिसको बोलते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधान परिषद, जहां पे एमएलसी चुने जाते हैं। कौन कौन से राज्य हैं सभी लोग जो, जिनको मालूम है जल्दी कमेंट करके बताइए। तो मैंने ये बताया कि जनरली क्या होता है, सामान्य रूप से जो सरकारें होती, राज्य सरकारें होती हैं उसमें दो, दो चीजें होती हैं, ठीक है। नीचे क्या होती है विधानसभा, और उसके ऊपर होता है Governor, ठीक है। विधानसभा में कौन कौन होता है, सत्ता पक्ष होता है, सत्ता पक्ष, ठीक है, और विपक्ष। सत्ता पक्ष में कौन कौन होता है, एक तो सत्ता पक्ष की पार्टी होती है, ठीक है, जो पार्टी होती है, और दूसरा चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री प्लस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ठीक है, प्लस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ये होते हैं, ठीक है। सत्ता पक्ष में, विपक्ष में बहुत सारी पार्टियों के नेता, नेतागण, उनके विधायक होते हैं, ठीक है। तो जनरली क्या होता है विधानसभा में, यहां पे मान लीजिए कोई भी सत्ता दल है वो अपने, अपने राज्य के लिए, अपने रा-, अपने राज्य के लिए कोई बिल लाना चाहती है, ठीक है, कोई बिल लाना चाहती है। जैसे मान लीजिए बिहार राज्य है, ठीक है, जैसे मान लीजिए बिहार राज्य है, बिहार राज्य ने यह फैसला किया कि हम बिहार राज्य में पूरी तरीके से शराबबंदी, शराबबंदी करेंगे, ठीक है, हम बिहार राज्य में शराब नहीं बेचने देंगे। तो क्या करेगी विधान, बिहार की जो सरकार है, जो नीतीश सरकार थी, उन्होंने क्या किया कि बिहार की विधानसभा में एक बिल लेके आया, बिल में जो भी प्रोविजन हो उन्होंने डाले, एक एक स्टेप करके उसके ऊपर चर्चा होती है, बहस होती है कि ये, ये बिल सही है, ये, ये खराब है, ये चीज सही है, ये खराब है। फिर उसके बाद क्या होता है, उस विधानसभा में अगर कोई बिल पास हो जाता है, ठीक है, कोई बिल पास हो जाता है तो वो कहां जाता है, Governor के पास जाता है, उस राज्य के Governor के पास जाता है, ठीक है, उस राज्य के Governor के पास जाता है। अब राज्य के Governor के पास क्या, जब कोई बिल आता है तो उसके पास तीन, तीन क्या नाम क्राइटेरिया है, तीन उसके पास ऑप्शन है।
अनुच्छेद, अनुच्छेद आर्टिकल 200 के अंदर, आर्टिकल 200 के अंदर गवर्नर के पास जब कोई बिल आता है तो उसके पास तीन ऑप्शन है, ठीक है, तीन के चार ऑप्शन है। पहला, पहला क्या ऑप्शन है कि कोई भी बिल अगर उसके पास आता है तो उसको क्या कर सकता है, साइन कर सकता है। उसको साइन कर दे मतलब अपनी सहमति दे सकता है, ठीक है, अपनी सहमति दे देगा तो क्या होगा, कोई बिल आएगा तो वो क्या बन जाएगा, गवर्नर की साइन से क्या बन जाएगा, आ, वो कोई बिल आके वो कानून का रूप ले लेगा, ठीक है, कानून बन जाएगा। दूसरा, उस पर विथहोल्ड कर सकता है। विथहोल्ड मतलब क्या है, कुछ दिन उस पर बैठा रहे, उस पर अपनी जो भी बिल आए उस पर बैठा रहे, उस पर साइन ना करे, ना साइन करे ना सहमति दे, ठीक है। तीसरा, तीसरा उसको क्या कर सकता है, उसको रिटर्न कर सकता है। रिटर्न मतलब उसको वापस कर सकता है, वापस, अ, विधानसभा के पास भेज दे कि क्या नाम, ये जो बिल आपने भेजा है इसको, इसके ऊपर पुनः विचार कीजिए, ठीक है। तो जब इस, इस कंडीशन में क्या होती है, जब विधानसभा क्या नाम पुनर्विचार करने के लिए भेजता है तो विधानसभा के पा-, जब, अ, पास क्या ऑप्शन होता है, विधानसभा फिर से पास कर दिए, ठीक है। जब विधानसभा फिर से पास करके गवर्नर को भेजती है तो गवर्नर के पास केवल एक ही ऑप्शन बचता है, उसको साइन करना, ठीक है, और उसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं बचता, ठीक। अब तीन ऑप्शन हो गए इस, अ, गवर्नर के पास कि उसको साइन सहमति दे सकता है, या फिर ऐसा उसको बैठा रह सकता है यानी कि अपनी सहमति ना दे, और तीसरा उसको रिटर्न कर सकता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान से सम-, समझिए। चौथा, उसके पास एक डिस्क्रिप्शन है, एक डिस्क्रिप्शन मतलब उसके पास एक विशेषाधिकार है कि उस बिल को वो राष्ट्रपति के पास भेज सकता है, राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट के पास भेज सकता है, ठीक है। उस बिल को क्या कर सकता है, राष्ट्रपति के पास भेज सकता है। अब राष्ट्रपति के पास तीन, तीन अधिक-, अ, अधिकार, तीन ऑप्शन है। पहला साइन कर दे, ठीक है, दूसरा विथहोल्ड कर ले, तीसरा उसको वापस कर दे, ठीक है, वापस कर दे, ये ऑप्शन होता है। तो अभी हम जो बात कर रहे हैं, जो एडिटोरियल में ये बात हो रही है, तमिलनाडु का जो केस दर्ज हो रहा है, उसमें क्या हुआ था कि तमिलनाडु में जो नीट की परीक्षा है, जो नीट की परीक्षा है ना, मेडिकल एग्जाम के लिए जो परीक्षा होती है, और भी वहां पे तमिलनाडु में जो कुछ रिजर्वेशन देना है वहां के, वहां के लोग, लोकल, लोकल पॉपुलेशन को, तो वहां की, अ, असेंबली ने, वहां की विधानसभा ने जो, जो कि हेड कर रहे हैं वहां के मुख्यमंत्री, जो टा-, डीएमके के जो मुख्यमंत्री हैं स्टालिन साहब, वहां पे वो हेड कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि एक बिल पास किया अपनी तमिलनाडु विधानसभा से, ठीक है, तमिलनाडु विधानसभा से बिल पास किया, उसको क्या किया कि गवर्नर के पास भेज दिया, अंडर आर्टिकल 200 अंदर 200 के तहत गवर्नर के पास भेज दिया। अब गवर्नर के पास तीन ऑप्शन है, ये सब चार ऑप्शन है, ठीक है। तो जनरली क्या होता है, जो भी गवर्नर होते हैं वो अगर कोई भी ऐसा मनी बिल नहीं है, मनी बिल मतलब पैसों से रिलेटेड कोई बिल नहीं है, तो उस पर जनरली साइन कर देते हैं, ठीक है। और साइन करने के बाद वो बिल क्या बन जाता है, कानून का रूप ले लेता है, यानी कि अधिकार एक्ट बन जाता है, ठीक है। लेकिन जो वहां के जो गवर्नर हैं आर एन रवि, आर एन रवि, ठीक है, आर एन रवि हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो उस जो बिल है जिन, जिन जिसपे वहां की असेंबली ने, विधानसभा ने पास किया है, उस बिल पे बैठे हैं, उस पे ना अपनी सहमति दे रहे हैं ना असहमति दे रहे हैं, ठीक है, ना सहमति दे रहे हैं ना असहमति दे रहे हैं। तो अगर जब तक कोई भी उस बिल पे वहां के जो गवर्नर हैं जब तक साइन नहीं करेंगे, वो विधानसभा का पास किया हुआ जो बिल है वो कानून का रूप नहीं लेगा। जब कानून का रूप नहीं लेगा तो उसका मतलब उसको हम वहां की जो सरकार है वो जमीन पे उतार नहीं पाएगी, ठीक है, यानी कि जो सरकार है जो चाहती है वो कर नहीं पाएगी, ठीक है, तो वहां के जो गवर्नर है वो कर नहीं रहे, तो इसीलिए वहां के जो, वहां के जो असेंबली है, विधानसभा है, उन्होंने अंडर आर्टिकल 355, ये बहुत ध्यान से समझिएगा, आर्टिकल 355, ठीक है, अंडर आर्टिकल 355 एक ये इसमें आर्टिकल दिया हुआ है हमारे संविधान में इमरजेंसी प्रोविजन, इसमें आर्टिकल 355 के तहत यह दिया गया है कि जो केंद्र सरकार है उसकी ये जिम्मेदारी है कि जितनी राज्य सरकारें हैं वो संविधान सम्मत चलें, ठीक है। मैं फिर से बोलता हूं, अंडर आर्टिकल अनुच्छेद 355 के अंदर ये लिखा गया है कि केंद्र सरकार जो है वो ऐसा सुनिश्चित करेगी कि राज्य सरकारें, जितनी भी राज्य सरकारें हैं वो संविधान सम्मत चलें, ठीक है। तो इसी आर्टिकल का हवाला देते हुए जो तमिलनाडु की असेंबली है, विधानसभा है, उसने एक रेजोल्यूशन पास किया सर्वसम्मति से कि जो हमने कानून बनाया है वहां के जो गवर्नर है वो बैठे हुए हैं, इसका मतलब जो कानूनी ये जो कि संवैधानिक रूप से गलत है बैठे रहना, ठीक है, गलत है, तो इसका मतलब है हमारी जो सरकार, हमारी जो राज्य है वो संवैधानिक रूप से चल नहीं पा रही है। क्यों? क्योंकि गवर्नर की वजह से। तो अनुच्छेद 355 के तहत प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो वहां के जो गवर्नर है उनको आदेश दे कि इस पे बिल पारित करे या ना पारित करे, जो भी करना है जल्दी डिसीजन ले, ठीक है। तो वहां की असेंबली ने ये ये अभी पारित किया, ये क्या नाम, ये रेजोल्यूशन दिया कि इसको जल्दी से जल्दी कोई भी टाइम लिमिट फिक्स कर दीजिए कि इतने दिनों में कोई भी अगर किसी भी असेंबली का, किसी भी विधानसभा का जो बिल होगा तो उसमें जो वहां के गवर्नर होंगे इतने टाइम में उसको साइन कर देंगे, एक महीने, दो महीने, तीन महीने में साइन कर देंगे, ठीक है। तो ये तो थी एडिटोरियल। अब इसमें एडिटोरियल में बात आती है कि ऐसा क्यों करते हैं गवर्नर वहां के, ठीक है, ऐसा क्यों करते हैं गवर्नर कोई भी। तो इसके लिए आप अगर लक्ष्मीकांत आप लोगों ने पढ़ा होगा तो उसमें आपको पता होगा कि जो गवर्नर होते हैं किसी भी राज्य के वो क्या होते हैं, गवर्नर, जो गवर्नर होते हैं किसी भी राज्य के वो क्या होते हैं, वो नॉमिनल हेड होते हैं, ठीक है, नॉमिनल हेड। नॉमिनल हेड का मतलब क्या होता है, वो जो सेंटर है, केंद्र सरकार है, उसके नुमाइंदे होते हैं कि वो ये उनका काम होता है कि जो जितने भी राज्य सरकारें हैं वो सही तरीके से संवैधानिक रूप से काम करें, इसलिए उनको वो गवर्नर वो अपॉइंट होते हैं, ठीक है। नॉमिनल हेड का मतलब होता है कि वो क्या नाम, संवैधानिक रूप से ही पूरे राज्य के मुखिया हैं, बट असली पावर जो होती है, रियल पावर जिसको बोलते हैं, रियल पावर जो होती है वो क्या होती है, वहां की जो चुनी हुई सरकार होती है, चुनी हुई सरकार के जो मुखिया होते हैं, चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री उनके पास होती है, ठीक है। रियल पावर जो होती है सीएम के पास होती है, मुखिया। तो आपको पता है कि जो गवर्नर होते हैं ये अपॉइंट कौन करता है, केंद्र सरकार अपॉइंट करती है, और ये ज्यादातर क्या होते हैं, राजनीतिक व्यक्ति जो होते हैं उन्हीं को अपॉइंट किया जाता है गवर्नर के लिए, ठीक है। तो अगर क्या नाम केंद्र में और राज्यों में एक ही पार्टी की सरकार है, ठीक है, अगर केंद्र में और राज्यों में एक ही पार्टी का सरकार है तो क्या नाम जल्दी से बिल पास हो जाते हैं। जैसे आप लोग देखते होंगे क्या नाम उत्तर प्रदेश में और केंद्र सरकार में एक ही पार्टी की सरकार है तो जल्दी फटाफट फटाफट बिल, बिल पास हो जाते हैं। लेकिन अगर जैसे तमिलनाडु में दूसरे पार्टी की गवर्नमेंट है और केंद्र सरकार में दूसरे पार्टी की गवर्नमेंट है, तो जो ये गवर्नर अपॉइंट हुए हैं वो केंद्र सरकार के हैं, तो यानी कि केंद्र सरकार की बातों को बढ़ाएँगे। तो इसीलिए बहुत टाइम होता है कि जो केंद्र और राज्य सरकारों में क्योंकि उनकी पार्टी का विचार अलग-अलग होता है, तो उनकी पार्टी का काम जो, अ, अ, राज्यों में रोकने के लिए केंद्र सरकार के जो नुमाइंदे होते हैं वो रोक देते हैं, ठीक है। तो इसीलिए वहां पे फ्रिक्शन होता है, मतलब कि ये विवाद उत्पन्न होता है। तो अभी जो पीडीपी आचार्य साहब हैं ये कह रहे हैं कि जो भी ये गवर्नर वहां के कर रहे हैं वो तो सही बात नहीं है, बहुत सारे राज्यों के गवर्नर ऐसा काम कर रहे हैं, लेकिन अब बड़ा काम यह है कि जो संविधान में लिखा नहीं गया है कि कितने दिनों तक आप बे-, अ, बैठे रहेंगे किसी भी बिल के ऊपर, इस, इसको क्या करना चाहिए, अब जुडिशरी को, न्याय व्यवस्था को क्या नाम पूरे व्यापक रूप से देखना चाहिए, जिससे कि क्या हो रहा है, विकास का काम बाधित हो रहा है, वहां की राज्य सरकारों को जो, जो मैंडेट, जो जनादेश, अ, लोगों द्वारा दिया हुआ है उसका अपमान हो रहा है, और जो संवैधानिकता, संवैधानिक विवाद उत्पन्न हो रहा है उसको खत्म करने के लिए क्या किया जाए, वहां की जो सरकार है, अ, अ, उसको, उसको क्या नाम एक टाइम फिक्स किया जाए कि जो भी गवर्नर होंगे इतने दिनों में कोई भी बिल साइन करके वापस कर देंगे, ठीक है। तो अब इसमें बहुत सारे इश्यूज हैं, मैंने उसको डिटेल में लिख दिया है यहाँ पे, मैंने उसको डिटेल में यहाँ पे लिखा है गवर्नर क्या करते हैं, क्यों करते हैं, ठीक है। अब उसके, इसके, इसका आप लोगों का, आप लोगों का काम यह है कि लक्ष्मीकांत चैप्टर में जाइएगा, लक्ष्मीकांत में जाइएगा, जो भी गवर्नर वाला चैप्टर होगा उसमें दो तीन सर, कमीशन है, सरकारिया कमीशन, पुंछी कमीशन, उस, उनकी रिकमेंडेशन क्या है गवर्नर को लेके, वो थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। और जो पार्लियामेंट चैप्टर है, संसद वाला चैप्टर, उसको भी थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, तो और भी डिटेल में समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैंने इसमें सब कुछ लिख दिया डिटेल में। तो इसका एक मेंस का क्वेश्चन है, उसको डिस्कस करते हैं क्या है। सहमति को रोकने या अस्वीकार करने के बजाय राय में अंतर होने पर राज्यपाल और राज्य को सार्वजनिक रूप से संलग्न होना चाहिए, टिप्पणी करने डेढ़ सौ शब्दों में। Rather than withholding or denying assent, governor and state must engage publicly when there is a difference of opinion, ठीक है।
Governor must engage. अब ये पॉलिटी का क्वेश्चन है, आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा भी होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक बार लक्ष्मीकांत का वो चैप्टर पढ़िएगा, तो उसमें बहुत, बहुत सारे सर-, सरकारिया कमीशन, पुंछी कमीशन के रिकमेंडेशन मिलेंगे। तो इसको क्वेश्चन को आप लिखने की कोशिश कीजिएगा। इसको मैं कल इसका आंसर बताने को बताऊंगा कि कैसे लिखा जाता है। आज अभी इसलिए नहीं बता रहा हूं कि आप लोग थोड़ा सा कोशिश कीजिए कि इसको आंसर को लिखेंगे कैसे, ठीक है। थोड़ा सा अपनी डेवलप कीजिए। काफी सारी चीजें मैंने डिस्कस भी कर दी कि इसमें क्या दिक्कत थी, क्या भी मैंने क्या इसमें लिखा है, उसके, अ, डिटेल में पॉइंट भी दे दिया है मैंने। बस इसमें बताना है कि जो भी दिक्कतें आ रही हैं वो क्या नाम पब्लिक में आने की बजाय, पब्लिक में आने की बजाय, पब्लिक में आने की बजाय उसको क्या नाम सार्वजनिक रूप से डिस्कस करना चाहिए, ठीक है। तो ये था पहला एडिटोरियल।